प्रिय भक्तों, जय श्री राम। स्वामी श्री राम सुखदास जी महाराज के उपदेश कल्याण पत्रिका से साधकों के प्रति। स्वामी राम सुखदास जी कहते हैं, शास्त्रों और संतों पर विश्वास हो जाए तो उनके कहने से भगवान पर विश्वास हो जाएगा और भगवान पर विश्वास होने से भक्ति हो जाएगी। परंतु आजकल लोगों का विश्वास धन पर हो गया है, ना तो खुद विचार करते हैं न दूसरे की मानते हैं। ये दशा आज हो रही है। गीता में आया है, विवेकहीन और श्रद्धा रहित संशयात्मा मनुष्य का पतन हो जाता है। जो केवल अपने काम आए वह धन धन नहीं है, धन वह है जो दूसरों के काम आए। स्वामी राम सुखदास जी कहते हैं, भगवान हमारे हैं पर मिली हुई वस्तु हमारी नहीं है, प्रत्युत भगवान की है। जो मिला हुआ है वह सब बिछुड़ जाएगा। जो पहले हमारे नहीं थे पीछे हमारे नहीं रहेंगे, वे अभी हमारे कैसे हो गए? भगवान सब समय हमारे हैं। जितने वर्ष बीत गए उतना शरीर बिछुड़ गया। हम निरंतर मर रहे हैं परंतु हम जी रहे हैं। ये बात पकड़ी हुई होने से ही हम मर रहे हैं। ये बात समझ में नहीं आती। मिला हुआ निरंतर बिछुड़ रहा है। ना जन्म दिया हुआ बच्चा साथ रहेगा, ना गोद लिया हुआ, सब बिछुड़ने वाले हैं। घर से, मकान से, कुटुंब से, शरीर से, सबसे वियोग का समय नज़दीक आ रहा है। सन्निपात में, नशे में अथवा पागलपन में ही मनुष्य बोलता है कि ये मेरा है। बिछुड़ने वाले को अपना मानना पागलपन की दशा है। जो किसी एक का होता है वह सबका नहीं हो सकता, जो किसी का नहीं होता वह सबका होता है। अपना कोई नहीं है तो सभी अपने हैं, और अपने हैं तो कोई अपना नहीं है। स्वामी राम सुखदास जी कहते हैं, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई। ऐसा मानकर निश्चिंत, निर्भय, निशोक और निशंक हो जाए। मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, ऐसे शरण हो जाए। मिला हुआ सब उसी का है और हम भी उसी के हैं। उसी का हो जाना है और उसी का होकर रहना है। सब कुछ मालिक का है, फिर हम चिंता क्यों करें? हर पल ऐसा सोचेंगे तो हमें भगवान का अनुभव होने लगेगा।
स्वामी रामसुखदास जी कहते हैं, चिंता दीन दयाल को मो मन सदा अनंत, जायो सो प्रतिपालसी रामदास गोविंद। किसी भी उपाय से मन भगवान में लग जाए तो मनुष्य निहाल हो जाएगा। मनुष्य शरीर काम करने के लिए नहीं मिला है, प्रत्युत भगवान से संबंध जोड़ने के लिए मिला है। अचानक भगवान की याद आए तो समझो कि हमें भगवान ने याद किया है। उस समय सब काम छोड़कर भगवान के स्मरण में लग जाओ, अपने आप को भगवान के अर्पित कर दो, अपना अलग मैंपन रहे ही नहीं। जिस समय काम क्रोध आदि की खराब वृत्तियां आ जाएं, उस समय होश नहीं रहता, उस समय विवेक काम नहीं देता जितना हे नाथ हे नाथ पुकारने से लाभ होता है। ये भगवान की बड़ी विशेष कृपा है जो हमें भगवान की बातें करने का अवसर मिला, जो हमें सत्संग सुनने का अवसर मिला। ईश्वर की कृपा है। जय श्री राम।